Hello friends and welcome to the Exams Made Simple. So we are back again with the Hindu complete newspaper analysis for 2nd June 2024. तो 2 जून 2024 का The Hindu newspaper analysis देखेंगे। शुरू करने से पहले I hope आप वीडियो को लाइक ज़रूर करेंगे, शेयर ज़रूर करेंगे एंड uh, जितना भी आप लाइक करेंगे उतना मेरे को ही मोटिवेशन मिलेगा, तो please do that from your end. दूसरी चीज़, अगर आप अभी देखें वेबसाइट हम पूरी अपडेट कर रहे हैं, वेबसाइट को थोड़ा नए तरीके से अपडेट कर रहे हैं, आप एक बार ज़रूर विजिट करिए। मैं एक बार हालांकि दिखा दूंगा। प्लस मैं आपको बता दूं कि 2025 Upsc प्रीलिम्स के लिए 20 जून से नई क्लासेस शुरू होने वाली हैं। 20 जून से पूरा प्री, प्री टू प्री मतलब कि पूरा प्रीलिम्स का syllabus plus C SAT course दोनों कवर रहेगा, एक ही कोर्स में आपको दोनों मिल जाएगा, ठीक है ना। और इन डेप्थ जिन्होंने पहले ज्वाइन किया हो हमारा कंप्लीट जो कोर्स होता है उसमें आप सब जानते हैं कि नाम का वो प्रीलिम्स कोर्स रहता है, लेकिन उसमें जो सब्जेक्ट प्रीलिम्स वाले हों तो पूरे मेंस लेवल से ही हम पढ़ाते हैं। तो कहीं भी, भी ऐसा नहीं कि हम सिर्फ आपको फैक्ट पढ़ाएंगे या नॉर्मल चीज़ें। तो रजिस्ट्रेशन I think कल से या आज से स्टार्ट कर देंगे और 20 जून से क्लासेस शुरू होंगी जो कि प्रीलिम्स के बाद है, ठीक है ना। तो 16 जून को प्रीलिम्स दे दीजिए, उसके बाद 20 तारीख से आपकी क्लासेस 2025 के लिए शुरू कर देंगे। तो जो लोग इंटरेस्टेड हैं वो ज़रूर बताएं, ज्वाइन कर सकते हैं, ठीक है ना। स्टार्ट करेंगे सबसे पहले आज के सवालों के साथ जिनके जवाब आपको देने हैं। The first question आपसे, आपके स्क्रीन में है, मैंने कल ही पढ़ाया था, तो आप बताइए हुलॉक गिबन के रिगार्डिंग स्टेटमेंट्स है। पहला कह रहा है it is the only ape native to India, दूसरा कह रहा है it swings through the rain forest canopy, और तीसरा स्टेटमेंट कह रहा है the western hoolock is categorised as vulnerable. तो आपको बताना है कि इसमें से कितने स्टेटमेंट हैं या कौन-कौन से स्टेटमेंट सही हैं, बताइए। ऑप्शंस आपके सामने 1 2 2 3 1 3 या 1 2 3। The correct answer for this is 1 and 2। पहला दूसरा तो सही है, तीसरा गलत है। मैंने आपको बताया था कि एक ईस्टर्न हुलॉक होता है और एक वेस्टर्न हुलॉक गिबन होता है। तो ईस्टर्न वाला वल्नरेबल होता है और वेस्टर्न वाला थ्रेटेंड होता है, ठीक है ना। तो इसलिए तीसरा स्टेटमेंट गलत है। दूसरा सवाल है the Nelson Mandela award for health promotion. तो Nelson Mandela award for health promotion कौन सी ऑर्गेनाइजेशन देती है? ऑप्शंस आपके सामने है W H O, UNICEF, International Labour Organization या वर्ल्ड बैंक, ठीक है। तो I hope you will be able to answer. ये भी न्यूज़ में था, एक्चुअली पीआईबी की न्यूज़ में था, इसलिए मैंने पढ़ाया नहीं था, लेकिन अभी मैं सोच रहा हूँ कि इसको अलग से अपडेट कर दूंगा वेबसाइट पे, आप देख सकते हैं। अ, अच्छा, टेम्स आईएएस का ऐप भी है, अ, तो जो क्लासेस शुरू होंगी, अभी मैं हालांकि पूरी डिटेल आपको नहीं बताया मैंने, लेकिन जो इस बार क्लासेस होंगी वो लाइव क्लासेस ही रहेंगी और वो ऐप के माध्यम से भी आप लाइव क्लासेस देख सकते हैं। तो ऐप हमने बनाया है, तो टेम्स आईएएस का ऐप मैं नीचे लिंक दे दूंगा हालांकि आपको, लेकिन अगर आपको नहीं है तो आप प्ले स्टोर से या not from the Play Store, app store से, प्ले स्टोर, हाँ प्ले स्टोर से आप ले सकते हैं, प्ले स्टोर एंड्रॉयड का है ना, वहाँ से आप ले सकते हैं टेम्स आईएएस का एंड ऐप भी डाउनलोड कर लीजिएगा, है ना। कोई भी इन्फॉर्मेशन है उसमें अपडेट हो जाएगी।
इसका जो करेक्ट आंसर है वो है डब्ल्यू एच ओ, यानी कि first W H O World Health Organization, that is the correct, correct answer, Nelson Mandela Health Award. तीसरा क्वेश्चन है आइलैंड कंट्री समोआ। समोआ ये मैप बेस्ड क्वेश्चन है, आपको बताना है कि समोआ कौन से ओशियन में है, अटलांटिक, इंडियन, आर्कटिक और पैसिफिक। ये मैं आपके ऊपर छोड़ता हूँ, एक बार मुझे मैप देखकर कहता हूँ कि समोआ आइलैंड कौन से ओशियन में आपको दिख रहा है, कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना, ठीक है ना। So I hope you got clarity regarding that. और स्टार्ट करते हैं आज के न्यूज़पेपर एनालिसिस को। फ्रंट पेज की पहली खबर है, NDA will form the government for the third time says the exit poll. अब ये जो रिजल्ट आया ये एग्जिट पोल का है, ये कोई फाइनल रिजल्ट नहीं है, केवल एग्जिट पोल। क्या होता है, जैसे मान लो मैं, मैं वोट करके आया, तो वोट करके जब मैंने निकला तो जो अलग-अलग, अ, मीडिया हाउसेज हैं या उनके लोग खड़े हैं, तो वो मेरे से पूछेंगे कि आपने सर किसको वोट दिया या क्या आपका ये था। तो ऐसे एक तरीके से, अ, जब आप वोट करके निकलते हो ना तो आपसे पूछते हैं, तो उसके बेसिस पे ये सैंपल इस एक लिया जाता है पाँच हज़ार दस हज़ार लोगों का, उसके बेसिस पे निकालते हैं कि किन लोगों ने किसको वोट दिया, तो उससे क्या किसके चांसेस हैं, इनको एग्जिट पोल बोलते हैं। अब दो तीन चीज़ें एग्जिट पोल के बारे में आपको याद रखना है कि एग्जिट पोल एक सर्वे होता है जो कि इमीडिएटली वोटर से, अ, पोलिंग स्टेशन छोड़ने के बाद पूछा जाता है। जब वो पोलिंग स्टेशन से निकलता है तो उससे पूछते हैं कि भाई क्या होगा। और ये रिलीज़ हम कब करते हैं, याद रखिएगा, इसको रिलीज़ करने के लिए भी एक डेट निकालता है इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया, मतलब कि वो नोटिफिकेशन निकालता है proper election commission of India और बोलता है कि इस डेट तक आप एग्जिट पोल नहीं निकालेंगे, ठीक है ना। जैसे आज एक जून तक का टाइम दिया था कि एक जून की शाम साढ़े छः बजे तक आप एग्जिट पोल नहीं निकालेंगे, इसलिए एक जून को साढ़े छः के बाद ही एग्जिट पोल का रिजल्ट निकला, ठीक है ना। बड़ा सवाल ये है कि क्या ये कॉन्स्टिट्यूशन में मेंशन्ड है, तो नहीं, एग्जिट पोल कहीं से कहीं तक कॉन्स्टिट्यूशन में इलेक्शन कमीशन के किसी उसमें मेंशन्ड नहीं है, और मतलब इले-, इलेक्शन कमीशन के उसमें मेंशन है लेकिन कॉन्स्टिट्यूशनल में मेंशन नहीं है, ठीक है ना। इसके अलावा याद रखिएगा कि इलेक्शन कमीशन बैन करता है publication of exit polls during the voting period. Voting period में आप नहीं निकाल सकते एग्जिट पोल, क्योंकि इससे फिर जो वोटर है वो इन्फ्लुएंस हो जाएगा। तो that is one thing which you should remember, याद रखिएगा। अच्छा, एक होता है, एक, एक तो ये वोटिंग के बाद निकलता है, ठीक है ना। एक होता है ओपिनियन पोल, उसमें ओपिनियन पोल जो होता है वो वोटिंग के पहले कंडक्ट किया जाता है, ठीक है ना। It is conducted before the election. तो एक ओपिनियन पोल होता है, दूसरा ये एग्जिट पोल होता है जो कि, अ, इसके बाद निकलता है, ठीक है। तो I hope you got clarity regarding this, uh, exit poll and कुछ आपको नया सीखने को मिला होगा इसमें। आगे मूव करते हैं, देखते हैं और क्या इंपॉर्टेंट न्यूज आर्टिकल है। You can move ahead with me. Tamil Nadu forest department has formed 20 villages panel to protect the mangrove cover. अब यहाँ पे तमिलनाडु गवर्नमेंट ने मैनग्रोव कवर को प्रोटेक्ट, प्रोटेक्ट करने के लिए कुछ पैनल्स बनाए हैं। तो एक्चुअली हुआ क्या था, हुआ ये था कि आई यू सी एन आप सब जानते हैं, international union for conservation of nature, इसने अभी रिसेंटली क्या किया, पहला अपना ग्लोबल असेसमेंट किया मैनग्रोव इकोसिस्टम का। क्या किया, first global assessment of mangrove ecosystem. देखो इस पे यूपीएससी इस बार क्वेश्चन पूछ सकता है।
मैनग्रोव पे। मैं आपको दिखा दूंगा अभी क्या क्वेश्चन पूछेगा यूपीएससी अगर पूछता है तो। तो International Union for Conservation of Nature, इसने क्या किया, इसने फर्स्ट ग्लोबल असेसमेंट किया मैनग्रोव इकोसिस्टम का। उसमें इसने बोला कि जो कोस्टल रीजन्स तमिलनाडु के हैं, श्रीलंका के हैं और मालदीव्स के हैं, वहाँ का जो मैनग्रोव कवर है वो क्रिटिकली इंडेंजर्ड है, ठीक है ना। तो it is as per the IUCN the first global assessment of mangrove ecosystem. तो इस कारण से तमिलनाडु इसको प्रोटेक्ट करना चाहता है, ठीक है। अच्छा, अब तमिलनाडु में कौन कौन से मैनग्रोव कवर है, देखो यहाँ पे कुछ लिखा हुआ है, जैसे मुथुपेट लिखा है, रामनाथपुरम लिखा हुआ है, ठीक है ना। इसके अलावा ये सारी चीज़ें लोकेशंस लिखी हैं जो कि तमिलनाडु की हैं। इसके अलावा आईयूसीएन ने जो और थ्रेट्स बताई हैं तो उसमें थ्रेट उन्होंने बोला कि भाई वुड एक्सप्लॉयटेशन काफ़ी ज़्यादा होता है ऐसे एरियाज में, डिफॉरेस्टेशन, एग्रीकल्चर, श्रिम्प फार्मिंग हो गया, इन सब का बहुत ज़्यादा इम्पैक्ट है। Then dam construction का आ, बहुत ज़्यादा इम्पैक्ट है मैनग्रोव को ख़त्म करने में। तो ये सारी चीज़ें मेंशनड है उस रिपोर्ट में, ठीक है। इसके अलावा क्लाइमेट चेंज हो ही रहा है, सी वाटर राइज हो रहा है, तो all these are again responsible for the mangrove cover degradation, ठीक है। अब एक मैप जो इंपॉर्टेंट मुझे आपको दिखाना है वो आप लोग देख लीजिए। This is the map of the mangrove forest in India, और इसमें अलग-अलग एरियाज, बेसिकली जो पूरा कोस्टल रीजन है वहीं पे मैनग्रोव्स मिलेंगे। देखो गुजरात में आपका रन ऑफ कच्छ लिखा है, गम, गल्फ ऑफ खंबत लिखा है, ठीक है ना। Then आपका मुंब्रा दीवा वेल्डूर ये मुंबई का है। इसके अलावा रत्नागिरी महाराष्ट्र का है, मलवन भी महाराष्ट्र का है। Then Goa में भी आपका मैनग्रोव है। Then आपका कर्नाटका में करवर हो गया, कुंदापुर, ये कुंडापुर जरूर नाम याद रखना, ये कर्नाटका का है। क्या होता है, मैच the column type से क्वेश्चन पूछ सकता है, या करेक्टली मैच्ड कितने हैं, how many are correctly matched पूछ सकता है। तो कुंडापुर याद रखना कर्नाटका में है। मैंगलोर तो पता रहेगा, कुंडापुर ही भूलेगा, करवर भी भूल सकता है, तो करवर भी कर्नाटका में है, ठीक है। फिर केरला में आएंगे तो कन्नूर और वेम्बनाड ये आपको दो मिलते हैं। Then Tamil Nadu में जैसा मैंने आपको ऑलरेडी बताया, इसके अलावा आप देख सकते हैं रामनाथपुरम, रामनाथ जिसको लिखा है, then Muthupet है, then Pichavaram है, कजुवेली है, पुलिकट है। These are the from the Tamil Nadu part. Then Andhra Pradesh वाले में कृष्णा, कोरिंगा, ईस्टर्न गोदावरी ये आपको मिलेगा, ठीक है। इसके अलावा उड़ीसा में आपको फिर चिल्का, महानदी, भितरकनिका, सुबर्ण रेखा, सुंदर, सुवर्ण रेखा मिलेगा। Then West Bengal में आपका सुंदरबन जो कि सबसे बड़ा मैनग्रोव भी है इंडिया का। तो I hope you got clarity regarding all these mangrove areas. यहाँ से आपका एक मैप क्वेश्चन भी बन जाता है और एक आपका जो मैंने बताया किस तरीके से क्वेश्चन पूछ सकता है वो भी प्रिपरेशन हो जाएगी। तो ये न्यूज़ आर्टिकल में अपन ने दो तीन चीज़ें और देख ली। Archaeologist, Sanskrit scholars tie up to decipher the Rigvedic text. अब यहाँ पे बात चल रही है ऋग्वेद के टेक्स्ट को और ज़्यादा समझने की। देखो हुआ क्या है, मैं आपको नॉर्मल इसका कारण बता देता हूँ। हुआ ये है कि अभी रिसेंटली एक 4600 इयर्स ओल्ड एक कंकाल मिला था रखीगढ़ी से, ठीक है ना। कहाँ से मिला था? रखीगढ़ी, जो कि हरियाणा में है। और रखीगढ़ी आपको ये भी पता होगा कि ये लार्जेस्ट हड़प्पन इंडियन साइट है, इंडिया में पाई जाने वाली सबसे बड़ी हड़प्पन साइट है। बाकी हड़प्पा मोहनजोदड़ो तो पाकिस्तान वाले रीजन में चली गई, ठीक है ना, लेकिन जो सबसे बड़ी इंडियन अभी जो प्रेजेंट इंडिया में है वो है रखीगढ़ी, जो कि आपका हरियाणा में है, ठीक है ना। इसके अलावा दो तीन साइट्स के नाम और इन्होंने लिखे हैं यहाँ पे, बनवाली है वो भी आपको पता होगा, कालीबंगन भी आपको पता होगा, ठीक है ना। कालीबंगन कहाँ पर है और बनवाली कहाँ पर है, ये आप एक मेरे को कमेंट सेक्शन में बताएं। Then Dholavira Gujarat की साइट मेंशन है ना। इसके अलावा और भी साइट्स आपको पता होंगी, लोथल पता होगी आपको, है ना, चन्हुदड़ो पता होगी, ठीक है ना। ये तो हम इंडिया वाली बातें कर रहे हैं, ठीक है। दैमाबाद एक पता होगा जहाँ पे बहुत ज़्यादा ब्रॉन्ज का वर्क होता था, दैमाबाद भी आपको फेमस पता होगा। Chanhudaro was the city without a citadel, है ना, सिटी विदाउट सिटाडेल कौन सा था? चन्हुदड़ो था। और वो वाटर हार्वेस्टिंग सिस्टम कहाँ पर पाया जाता है? तो वो आपका धौलावीरा में पाया जाता था, वाटर हार्वेस्टिंग सिस्टम, ठीक है ना। और फायर अल्टर्स आपके मिले थे तो कालीबंगन में मिले थे। अब वही चीज़ ऑथर ने यहाँ पे बोली, क्या है एक्चुअली हुआ क्या है कि अभी रिसेंटली जो एनसीईआरटी में चेंजेस किए गए हैं उसमें पहले जो हम पढ़ा करते थे पहले ज़माने में, तो वो ये पढ़ते थे कि पहले हड़प्पन्स थे, उसके बाद बाहर से आर्यंस आए थे, ठीक है ना। अब उस थ्योरी को हम गलत कर रहे हैं, अब हम ये कह रहे हैं कि नहीं भैया आर्यंस इंडिजिनस ही थे और यही प्रूफ करने के लिए सब सारी मुहिम चल रही है, ठीक है। तो अभी जो recently 4600 year old remain मिला है उसमें भी एक वुमेन का मिला है, तो वहाँ से ही ये पूरी लिंक जुड़ी है। हालांकि एनसीईआरटी ने डिस्क्लेमर ये डाल दिया है कि अभी और रिसर्च करने की ज़रूरत है, बट ओवरऑल मोटा मोटा यही है। अगर यूपीएससी पूछता है आपसे इस तरीके से कोई सवाल तो आप ये समझ लीजिएगा कि पूरी जो कोशिश है वो यही है कि हम आर्यंस को इंडिजिनस बताना है, ठीक है ना। तो ये थोड़ा सा एक मतलब मन भी समझ के रखिएगा कि क्या चल रहा है, गवर्नमेंट का क्या मन चल रहा है और ओवरऑल क्या चल रहा है, ठीक है ना। तो रखीगढ़ी आप वही है ऋग्वैदिक टेक्स्ट को अगर हम करते हैं, अब पहले देखो ये भी कहते थे कि ऋग्वेद जो बना है वो लगभग 1500 से 2000 बीसी के आसपास बना है, लेकिन अब इनका कहना है कि नहीं, ये 2500 बीसी के भी पहले बना हुआ है, ठीक है। तो यहाँ से अगर ये टाइमलाइन भी अगर इस पे, क्योंकि ये देखो ऋग्वेद भी फायर की वर्शिप बताता है और हड़प्पन टाइम्स में फायर अल्टर्स आपको मिले, तो वो कुछ कुछ लिंकेज जोड़ रहे हैं, ये ऐसा ऐसा होता था, देखो ऐसा हो रहा है, तो all this things are there. I hope you got clarity. Let's see कि क्या इस तरीके से एक ऊँट की किस करवट बैठता है, लेकिन ओवरऑल अभी यही चल रहा है, तो अभी कुछ प्रूफ हुआ नहीं है, ठीक है। आगे मूव करते हैं, देखते हैं और क्या इंपॉर्टेंट न्यूज आर्टिकल्स हैं जिनके बारे में हमको डिस्कस करना है, तो you can move ahead with me. यहाँ पर देखो लिखा है what grade of coal does India produce. तो सबसे पहले बात हुआ क्या था, अभी रिपोर्ट आई थी organised crime and corruption reporting project OCCRP, यानी कि organised crime and corruption reporting project. तो इन्होंने अभी रिसेंटली इस रिपोर्ट में ये बताया कि भैया अडानी ग्रुप ने क्या किया था कि लो ग्रेड कोल को इंपोर्ट किया था इंडोनेशिया से और फिर उसको हाई ग्रेड बता करके Tamil Nadu power generation company टेंजी टैनजेड सीओ को बेच दिया, ठीक है ना, Tamil Nadu generation and distribution company को। अब यहाँ पे ऑथर ने वही बोला कि हाई ग्रेड और लो ग्रेड क्या होता है। तो देखो हाई ग्रेड और लो ग्रेड निकालने के लिए जो कुछ हम जिन वेरिएबल्स को मेजर करते हैं तो उनमें से पहला है द ग्रॉस कैलोरिफिक वैल्यू। जो दो ये जो आपका ग्रॉस कैलोरिफिक वैल्यू होता है ना, ये क्या होता है, it is the amount of heat और energy, it is the amount of heat और energy that can be generated from burning the coal. मतलब कि कोल को बर्न करने से कितनी अमाउंट की हीट और कितनी एनर्जी निकल सकती है, वो बताता है ग्रॉस कैलोरिफिक वैल्यू, ठीक है ना। यहीं से आप फिर ग्रेडेशन ऑफ कोल डिटरमाइन करते हैं कि किस ग्रेड का कोल है, हाई ग्रेड कोल है कि लो ग्रेड कोल है। Then कोल आप सबको पता है एक फॉसिल फ्यूल होता है, it's a mixture of carbon, ash, moisture and other impurities also. So the higher the available carbon in a unit of coal, जितना ज़्यादा कार्बन होगा एक यूनिट कोल में उतना बेटर क्वालिटी होगा या उतना बेटर ग्रेड होगा। सत्रह ग्रेड्स होती हैं कोल की, अगर आप इस मेट्रिक का माने को, कोल की मात्रा का देख के बताएं तो ग्रेड वन जो होता है ये टॉप क्वालिटी कोल होता है, जिसमें एक किलो अगर आप करते हैं कोल को बर्न करते हैं तो लगभग सात हज़ार किलो कैलोरी एनर्जी निकलती है। लोएस्ट जो होता है वो लगभग दो हज़ार से पच्चीस सौ किलो कैलोरी तक ही निकाल पाएगा, ठीक है ना, तो कोल मिनिस्ट्री खुद बताती है। कैलोरिफिक वैल्यू लेकिन हालांकि बहुत यूजफुल नहीं होता है। इसके अलावा ऑथर ने यह भी कहा है कि important uses of coal are in running thermal power plant, ठीक है ना, और powering a blast furnace to produce steel, है ना। तो एक तो थर्मल पावर प्लांट को रन करने के लिए कोल का यूज़ होता है, देन ब्लास्ट फर्नेस में कोल का यूज़ होता है जब आपको स्टील बनाना होता है। तो इसके अलावा कोकिंग कोल, जो मैंने कल आपको न्यूज़ एनालिसिस में बताया हुआ था, कोकिंग कोल से आपका कोक निकलता है। कोक का भी तो यूज़ अपन ने देखा था ना कि स्टील बनाने के लिए किया जाता है, है ना। और कोकिंग कौन सी प्रोसेस होती है, जब आप ऑक्सीजन के एब्सेंस में उसकी बर्निंग करते हो, मतलब ऑक्सीजन के एब्सेंस में जब आप उसको करते हो, हीट करते हो, तो उससे पूरा वो निकल जाता है और केवल एक हार्ड ग्रे निकल बच रहता है रिमेनिंग, वो कोक कहलाता है, ठीक है ना। ये सारी चीज़ें हमने देखा है। अब इंडियन कोल के क्या कैरेक्टरिस्टिक हैं, तो यहाँ पे अभी रिसेंटली बता दूं आपको कि इंडियन कोल के जो कैलोरिफिक वैल्यू है लगभग पैंतीस सौ से चार हज़ार किलो कैलोरी पर केजी तक आप हीट निकालते हैं, ठीक है ना, जो कि कम है as compare to the imported one, क्योंकि इंपोर्टेड वाले में छः हज़ार किलो कैलोरी तक निकलता है। इसके अलावा जो ऐश कंटेंट है वो इंडियन कोल में काफ़ी ज़्यादा है, लगभग चालीस परसेंट है, और इम्पोर्टेड कोल में वही केवल दस परसेंट ऐश कंटेंट रह जाता है। तो इसका मतलब है कि जो क्वालिटी ऑफ कोल है वो ऑब्वियसली बात है इंडिया में बहुत ज़्यादा अच्छी नहीं है, हम इसलिए इंपोर्ट करते हैं, ठीक है ना। एंड ऑथर ने यहाँ बताया कि भैया सेंट्रल इलेक्ट्रिसिटी अथॉरिटी ने दो हज़ार बारह में रिकमेंड किया था और वो रिकमेंडेशन आज भी होल्ड करता है that ten to fifteen percent blending of imported coal can usually be safely used in Indian power boiler. तो इंडियन पावर बॉयलर्स जो होते हैं, हालांकि इंडियन पावर बॉयलर्स में आप नॉर्मल इंडिया के कोल का भी यूज़ कर सकते हो, लेकिन उसमें दस से पंद्रह परसेंट की आप ब्लेंडिंग मतलब कि मिला सकते हो, इंपोर्टेड कोल को भी सेफली मिला सकते हो, ठीक है ना।
इसके अलावा ऑथर ने कहा है कि क्लीन कोल क्या होता है, तो ये भी देख लेते हैं। क्लीन कोल तब होता है जब कार्बन कंटेंट को इंक्रीज किया जाता है by reducing the ash content. जब आप कार्बन कंटेंट को बढ़ाते हो by reducing the ash content तो वो क्लीनिंग की प्रोसेस कहलाती है। तो यहाँ पे होता है कि एक्चुअली कि जो कोल पावर प्लांट्स होते हैं ना, कोल बेस्ड प्लांट्स होते हैं, वहाँ पे एक वॉशिंग प्लांट्स भी होते हैं, है ना, उसी साइट में, और वो फिर कोल को इस तरीके से वॉश करते हैं कि उसका ऐश और मॉइस्चर कंटेंट जो होता है वो रिड्यूस हो जाता है, ठीक है ना। याद रखिएगा ऐश और मॉइस्चर कंटेंट रिड्यूस हो जाता है। और इसमें ब्लोअर्स का यूज़ किया जाता है फाइन कोर्स ऐश को, ऐश को रिमूव करने के लिए, ठीक है ना। तो all this things are important. I hope you got clarity regarding that. Coal को क्लीन करने का एक और तरीका होता है जिसमें कि जिसको हम कोल गैसिफिकेशन बोलते हैं, हालांकि बहुत ज़्यादा महंगा मेथड है कोल गैसिफिकेशन। तो ये सारी चीज़ें ऑथर ने यहाँ पे बताई। I hope you got clarity regarding that as well. आगे देखते हैं, Roman baths may harbour novel anti microbial natural products. तो पहले तो हम रोमन बाथ्स की बात कर लेते हैं। तो ये देखो लिखा है world famous Roman bath. Actually क्या होता था कि एक नहाने टाइप, जैसे आपने ग्रेट मोहनजोदड़ो का वो देखा है ना बाथ, द ग्रेट बाथ, तो वैसे ही रोमन बाथ भी बहुत फेमस ओल्ड आर्कियोलॉजिकल मास्टरपीसेस हैं जो कि आपके बाथ you, एक जगह है यूके में, वहाँ, वहाँ पे आपने देखा होगा, है ना। तो ये बाथ नाम की ही जगह एक्चुअली वो, तो वहाँ पे भी आपने देखा होगा, ठीक है ना। तो यहाँ पर ये पाए जाते हैं। इसमें एक्चुअली क्या होता है, यहाँ पे इनके वाटर को टेस्ट किया गया और इसके वाटर को टेस्ट करके उसके बैक्टीरियाज को एनालाइज किया गया है, ठीक है ना। तो वही चीज़ यहाँ बताइए कि Roman bath is one of the finest historical site in the northern Europe. याद रखिएगा पहले तो ये नदर्न यूरोप की साइट है एंड uh, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट फैक्ट्स हैं जो कि मैं आपको बता रहा हूँ, तो ये भी आप uh, मतलब अपने नोट्स में भी ऐड कर लीजिए, नहीं ऐड कर सकते तो एटलीस्ट हमने जो नोट्स दिए हैं आप उसको पढ़ लीजिएगा, ठीक है ना। Cities warming due to the effect of urbanisation and climate change. अब यहाँ पे मैंने कल आपको एक कंसेप्ट बताया था अर्बन हीट डोम का या अर्बन हीट आइलैंड का, वही कंसेप्ट आज यहाँ पे फिर से रिपीट किया गया है कि किस तरीके से सिटीज़ जो हैं वो कॉन्क्रीट का जंगल बन चुकी हैं और कंक्रीट का जंगल बनने के कारण, क्लाइमेट चेंज के कारण और इस सब के कारण उनकी हीट बाकी एरिया से बहुत ज़्यादा है, ठीक है। तो एवरेज अगर आप normal urban area, rural area और अर्बन एरिया देखेंगे तो सिटीज़ यानी अर्बन एरियाज का बहुत ज़्यादा टेम्परेचर है। क्लाइमेट चेंज तो है ही जो कि ये कॉज कर रहा है, अर्बनाइजेशन भी एक दूसरा रीज़न है कि पॉपुलेशन बहुत ज़्यादा बढ़ गई है, सिटीज़ में लोग काम करने के लिए जा रहे हैं, कंस्ट्रक्शन वर्क हो ही रहा है, ठीक है ना। एंड क्लाइमेट चेंज के साथ साथ अर्बनाइजेशन भी आप याद रखिएगा which is responsible for the global warming, ठीक है ना। एंड आपको क्या करने की जरूरत है, वही आप ऑब्वियसली बात है, पेड़ ज़्यादा से ज़्यादा लगाओ, ट्री मत काटो, कंस्ट्रक्शन इतना मत करो कि भैया पेड़ काट के आपको लोगों, लोगों को रखना पड़े, ये सारी चीज़ें आपको अवॉइड करनी पड़ेगी।
और इसके अलावा यहाँ पे और कुछ चीज़ें मेंशन है, मैं आपको दिखा देता हूँ। देखो लिखा हुआ है, ये क्या होता है कि हर जगह का एक थर्मोडायनामिक एंड एरोडायनामिक प्रॉपर्टी होती है। तो सिटीज़ की जो थर्मोडायनामिक और एरोडायनामिक प्रॉपर्टीज़ है ना, वो बहुत ज़्यादा चेंज हो चुकी हैं एंड उसी कारण से सिटीज़ ज़्यादा गर्म रह रही हैं बाकी रूरल और सब अर्बन एरियाज से, ठीक है ना। यहाँ पे देखो ऑथर ने अर्बन हीट आइलैंड का कंसेप्ट, वही जो मैंने कल आपको बताया था वही चीज़ लिखी हुई है। इसके अलावा भी यहाँ पे एक दो कंसेप्ट लिखे थे इसको मेजर करने का, मैं आपको बता दूंगा। पहले आप याद रखिएगा कि जो कंक्रीट के स्ट्रक्चर बने हैं, रोड्स बन रही हैं, इंडस्ट्रीज, पार्क बन रहे हैं, इस कारण से भी काफ़ी ज़्यादा टेम्परेचर बढ़ता है। यहाँ पे देखो लिखा हुआ है high resolution night time land surface temperature measure करने का एक सेंसर होता है जिसको मोडिस बोलते हैं। मोडिस याद रखना, अगर आपसे कोई पूछे कि ये मोडिस क्या है तो ये गवर्नमेंट से मत रिलेट कर लेना। MODIS is actually a sensor which is aboard Aqua satellite in NASA's Atrain constellation. तो नासा की एक अट्रेन कॉन्स्टलेशन है, उसमें एक सेंसर है, उसमें एक सैटेलाइट है जिसको एक्वा सैटेलाइट बोलते हैं, और उसमें वो सेंसर लगा है जिसको मॉडिस सेंसर बोलते हैं। और ये क्या करता है, night time land surface temperature को मेजर करने का काम करता है, ठीक है ना। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट है, I hope you got clarity regarding that as well. ये भी चीज़ आप याद रखिएगा इस आर्टिकल में जो मेंशन थी, जो एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है वो मैंने आपको बता दिया है ना। ऐसा नहीं कि मैं आपको सारी चीज़ें बता रहा हूँ, लेकिन एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू की कोई चीज़ नहीं छोड़ रहा हूँ। अब मैंने आपको बताया था कि वेबसाइट में आप आएंगे अगर आप, तो आपको सब कुछ देखने को मिल जाएगा, ठीक है ना। तो मैं आपको let me show you that as well. तो आप एक काम करिए, टेम्स I S की वेबसाइट पर आ जाइए। जब आप टेम्स I S की वेबसाइट पर आएंगे तो आप देखेंगे कि इस तरीके से आपको ऊपर तो कंसेप्ट ऑफ the day दिखता है और then latest Current Affairs. तो जितना भी Current Affairs है ना वो मैंने इसी तरीके से ऐड कर दिया है। तो जैसे आज के न्यूज़ आर्टिकल में आपको दिए दिखेगा, ये एडिटोरियल पार्ट में दिखेगा, is is a future Palestine state possible, है ना। तो इसमें मैंने पूरा पैलेस्टीन का सब मेंशन किया कि करंट सिचुएशन क्या है, टू स्टेट सोल्यूशन क्या है। तो टू स्टेट सोल्यूशन तो आपको पता है कि पैलेस्टीन का जो ओरिजिनल एरिया था उसको दो पार्ट में डिवाइड कर दो, एक तो ज्यूज के लिए जो इसराइल इसराइल वाला पार्ट है और अरब्स के लिए जो पैलेस्टीन वाला पार्ट रहेगा, है ना। हालांकि इसराइल तो 1948 में स्टैब्लिश कर दिया गया, लेकिन पैलेस्टीनियन स्टेट को अभी भी रियलाइजेशन नहीं मिला है, मतलब अभी भी उसको रियलाइज नहीं किया जाता, मतलब ऑर्गेनाइज्ड वे में नहीं माना जाता है। एंड uh, अगर एक बार ये गोल पूरा हो जाता है तो पैलेस्टीन को भी फुल स्टेट राइट्स मिल जाएंगे यूएन चार्टर के अंतर्गत, ठीक है ना। तो I hope you got clarity regarding that as well. और इसमें ऑलरेडी आपको पता है कि इसराइल ने काफ़ी पार्ट इनका एक्सपैंड कर लिया, ले लिया है। 1948-49 में एक वॉर हुआ था, फिर 1967 में एक वॉर हुआ था जिसको सिक्स डे वॉर बोलते हैं। तो इसराइल ने बहुत सारे एरियाज वहाँ पे कैप्चर कर लिए थे, Gaza Strip, East Jerusalem, West Bank के सारे पार्ट भी कर लिए थे, ठीक है ना। इसके अलावा ओस्लो अकॉर्ड 1990s में किए गए थे। ओस्लो अकॉर्ड के बारे में भी देखो मेंशन्ड है, and it is to establish a framework for peace and creation of a Palestinian state, but this has not yet been achieved. तो ओस्लो अकॉर्ड भी पीस के लिए ही किए गए थे। एंड इसके अलावा आपको ये भी पता होगा ना कि एक सबसे पहली कंट्री जिसके साथ पीस एस्टैब्लिश किया था इसराइल ने, वो थी इजिप्ट 1978 में। कैंप डेविड अकॉर्ड बोलते हैं उसको, कैंप डेविड अकॉर्ड बोलते हैं, ठीक है ना। तो I hope you got clarity regarding that as well. अच्छा, एक न्यूज़ आर्टिकल और था जो इम्पोर्टेंट है, साइंस का आर्टिकल आई थिंक। ये सारा आपको Current Affairs में मिल जाएगा, आप इसको ज़रूर विजिट करिएगा। वर्ल्ड्स फर्स्ट वुडन सैटेलाइट, याद रखिएगा जापान ने बनाई है वर्ल्ड की पहली वुडन सैटेलाइट। इसके बारे में आपको बता दूं, जापानीज रिसर्चर्स हैं, इन्होंने वर्ल्ड की पहली वुडन सैटेलाइट बनाई, इसका नाम है लिग्नोसैट। याद रखिएगा LignoSat they have built, and LignoSat का नाम ज़रूर याद रखिएगा। एंड इसको मैग्नोलिया वुड से बनाया गया है, लिग्नोसैट को मैग्नोलिया वुड से बनाया गया है। And it's a tiny cuboid satellite, याद रखिएगा। यहाँ पे आप देख सकते हैं इसके बारे में, इसको यहाँ पे देख भी सकते हैं, ठीक है ना। I hope you got clarity regarding that. So that is it for the day, friends. I hope you liked our video. Please do like and subscribe. Keep loving us, keep sharing us. Thank you. Have a nice day.